हेलो दोस्तों, आपने तो कई तरह के crabs देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको ऐसे 10 बेहतरीन crabs से मिलवाएंगे, आप दंग रह जाएंगे और बोलने को मजबूर हो जाएंगे, वाओ ऐसे भी crabs होते हैं क्या। तो हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहें क्योंकि वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। नंबर एक पर आता है light blue soldier crab. ये soldier crab रेतीले तट पर रहना पसंद करते हैं। ये crabs के प्रजाति ज़्यादातर रेत के अंदर ही समय बिताते हैं और शाम होने की कुछ घंटे पहले बाहर आते हैं। इस प्रजाति को सैनिक प्रजाति के नाम से भी जाना गया है क्योंकि ये जब बाहर निकलते हैं तो झुंड के साथ निकलते हैं, तो इसके लिए इनको अपने शिकारी से भी छुटकारा मिलता है। इस टाइप के crabs आमतौर पर सिंगापुर, बंगाल की खाड़ी और ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। नंबर दो पे आता है halloween crab. इस प्रजाति के crabs आमतौर पर मेक्सिको के दक्षिण से लेकर पानामा तक वर्षा वनों में पाए जाते हैं। ये केकड़े हमेशा ज़मीन पर पाए जाते हैं, पर प्रजनन के लिए पानी के पास जाना पड़ता है। इनके बॉडी और पंजे नीला रंग का होता है और पैर नारंगी होती है। इनके आंखों के पीछे एक धब्बा होता है जो इनका सुंदर बढ़ाता है। इनके साइज़ की बात किया जाए तो ये पाँच सेंटीमीटर तक और पंजे दस सेंटीमीटर तक होता है, लेकिन खुद को बड़ा दिखाने के लिए ये पंजे पर खड़े होते हैं। नंबर तीन में आता है red ghost crab. इनका नाम घोस्ट क्रैब इसीलिए रखा गया है क्योंकि इनका आंख मोटी और बड़ी होती है और बॉडी बॉक्स की तरफ होती है और एक पंजा दूसरे से बड़ा होता है। ये केकड़े की यही रूप डरावना होता है। जब ये केकड़े बड़ी तादाद से बिलों से निकलते हैं तो ये समुद्र की तट लाल रंग सा हो जाता है। इनकी साइज़ की बात करें तो इनकी साइज़ पाँच सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होती है। ये ट्रॉपिकल रीजन में रेतीले तट पर पाए जाते हैं। नंबर चार में आता है watermelon fiddler crab. तरबूज की तरह दिखने वाला इस क्रैब का नाम इसके रूप के लिए दिया गया है। इसका बॉडी हूबहू तरबूज जैसा दिखता है। इसका पंजा और पैर लाल कलर के कलर के होते हैं। ये क्रैब पश्चिम प्रशांत महासागर में पाए जाते हैं। इसका साथ ये crab China, Japan, Philippines, Thailand में भी पाए जाते हैं। लड़ाई के लड़ाई के करने पर अगर इनके एक पंजा अलग हो जाता है तो दूसरा निकल आता है और वो नया पंजा पुराना से छोटा होता है। नंबर पाँच पर है red spotted trapeze crab. ये प्रजाति के केकड़े इंडो पैसिफिक रीजन मालदीव्स में पाए जाते हैं। इनके साइज की बात करें तो पाँच सेंटीमीटर तक बड़े होते हैं। ये crabs बड़े सुंदर और आकर्षक दिखाई देते हैं। इनकी बॉडी पर लाल रंग के स्पॉट्स होते हैं। ये केकड़े को छुपना छुपाने के लिए इनकी बॉडी कलर का सूट करने वाला कलर वाला जगह चुनते हैं। इनका बड़ी दुश्मन स्टार फिश होता है, इसीलिए ये crabs खुद को छुपाने के लिए कोरल के बीच में छुप जाते हैं।
नंबर छः पर आता है golden ghost crab. ये क्रैब अपने सुनहरे पीले रंग के कारण बहुत अच्छे लगते हैं। ये crabs दूसरे crabs के तुलना में थोड़ा बड़े होते हैं। इनके बॉडी की चौड़ाई की बात करें तो पाँच सेंटीमीटर तक होती है और पंजे भी दूसरे crabs के तुलना में बड़े होते हैं। इनकी शरीर भी बॉक्स की तरह होता है। ये crabs आमतौर पर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के रेतीले तट पर पाए जाते हैं। तट पर कछुआ का दिया हुआ अंडा को ये केकड़े बड़े मज़े से खाते हैं। नंबर सात पर आता है Palawan purple crab. ये केकड़े की खोज साल 2012 में की गई थी। ये प्रजाति के केकड़े को आविष्कार करना बड़ी मुश्किल सा काम था, क्योंकि इनकी प्रजाति का मेल हमेशा बैंगनी और फीमेल गहरे लाल रंग के होते हैं। इस प्रजाति फिलीपींस में पाए जाते हैं। आमतौर पर ये केकड़े मीठे पानी में रहना पसंद करते हैं। मेल्स का शरीर बैंगनी होने के कारण ये बहुत सुंदर दिखते हैं। नंबर आठ पर आता है candy crab. इस प्रजाति के केकड़े को अब तक का सबसे दिलचस्प प्रजाति माना गया है, क्योंकि ये बहुत रंग बिरंगी होते हैं। इनकी स्पेशलिटी ये है कि ये वातावरण के हिसाब से अपना रंग को बदल सकते हैं और इनका साइज़ की बात करें तो ये डेढ़ सेंटीमीटर से दो सेंटीमीटर तक बड़े होते हैं। नंबर नौ पर आता है Sally Lightfoot crab. ये केकड़े अमेरिका के पश्चिम तट पर पाए जाते हैं। इसका दूसरा नाम है ग्राप्सस ग्राप्सस। ये केकड़े अपना शरीर का गढ़न लाल रंग और लाल रंग के पट्टे के लिए जाने जाते हैं। पैरों के निचले हिस्से तक जाते जाते ये गाढ़ा रंग थोड़ा फीका हो जाता है। ये प्रजाति के केकड़े अपनी सुंदर रंगों की वजह से दूसरे से अलग होते हैं। नंबर दस पर आता है gaudy clown crab. इस प्रजाति के केकड़े आमतौर पर मेक्सिको में पाए जाते हैं। इसका कवच नारंगी रंग का होता है और इसमें सफ़ेद रंग भी शामिल होता है। इनकी साइज़ की बात करें तो ये तीन सेंटीमीटर तक बड़े हो सकते हैं, इसीलिए दूसरे प्रजाति की तुलना में थोड़ी छोटे होते हैं। इसके लिए ये प्रजाति को केकड़े को लोग एक्वेरियम में रखना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों, ये थे दुनिया के दस खूबसूरत crabs. आपको ये रंग बिरंगे केकड़े कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही, और ये जानकारी आपको पसंद आई तो इसको लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके।